नमस्कार विद्यार्थियों, आज मैं आपको बीए भाग प्रथम का दूसरा प्रश्न पत्र प्रतिनिधि प्रमुख भारतीय राजनीतिक विचारक में स्वामी दयानंद के सामाजिक चिंतन के बारे में बताऊंगी। स्वामी दयानंद एक संन्यासी थे जो समाज सेवा में विश्वास रखने वाले थे और उन्होंने इस बात का अनुभव कर लिया कि जब तक समाज में विविध अंधविश्वासों और कुरीतियों का प्रचलन रहेगा, तब तक भारत में राष्ट्रीय जागृति और राष्ट्र का कल्याण संभव नहीं है। स्वामी दयानंद ने भारतीय सामाजिक जीवन के बहुत सारे प्रसंगों पर गंभीरता के साथ विचार किया और अपने सामाजिक चिंतन में उन्होंने बहुत सारी सकारात्मक बातें की जिससे कि समाज सुधार संभव हो सके। जब हम दयानंद सरस्वती के समाज से संबंधित चिंतन के बारे में पढ़ते हैं तो वास्तव में ये लगता है कि वे एक ऐसे महान व्यक्ति थे जिन्होंने व्यक्ति और समाज को न केवल एक दूसरे के पूरक बताया, वरन उन्होंने नारी की गरिमा का भी प्रबल समर्थन किया। सामाजिक कुरीतियों के अंत के बारे में भी उन्होंने अपने बहुत ही दृढ़ता के साथ विचार रखे। तो सबसे पहले जब हम देखें कि व्यक्ति और समाज को वो एक दूसरे के पूरक बताते हैं तो उन्होंने यह विश्वास व्यक्त किया कि व्यक्ति का सर्वांगीण विकास समाज में रहकर ही संपन्न हो सकता है और विकास की स्थिति को व्यक्ति तक ही सीमित कर देना एक भ्रांतिपूर्ण धारणा है। समाज एक संगठित इकाई है और हमारा लक्ष्य यह होना चाहिए कि विकास का लाभ समाज के प्रत्येक सदस्य को प्राप्त हो। इस प्रकार स्वामी जी समाज के प्रत्येक सदस्य के विकास को आवश्यक और महत्वपूर्ण मानते थे। गुणों पर आधारित वर्ण व्यवस्था का उन्होंने हमेशा समर्थन किया और वर्णाश्रम धर्म का समर्थन करते हुए उन्होंने कहा कि आज की जाति व्यवस्था उस वर्णाश्रम व्यवस्था के एकदम विपरीत है जिस पर वैदिक समाज आधारित था। उन्होंने जन्म को जाति की कसौटी मानने का विरोध किया और इस बात का प्रतिपादन किया कि मनुष्य का वर्ण या जाति उसकी मानसिक प्रवृत्तियों, गुणों तथा कर्मों के अनुसार निर्धारित होनी चाहिए। उनका विचार था कि वर्ण निर्धारित करने की कसौटी जन्म से नहीं, वरन किसी विशिष्ट कार्य को संपन्न करने की मानसिक क्षमता है।
दयानंद का मत था कि मनोवैज्ञानिक तथा व्यावसायिक कसौटी पर आधारित वर्ण का सिद्धांत अनेक सामाजिक तथा व्यावसायिक संघर्षों का समाधान कर सकता है। उन्होंने इस बात का भी प्रतिपादन किया कि समस्त कार्य सामाजिक पूर्णता के निमित्त संपन्न किए जाते हैं, अतः छुआछूत या किसी को ऊँचा और किसी को नीचा समझने का प्रश्न ही उत्पन्न नहीं होना चाहिए। आश्रम सिद्धांत का समर्थन करते हुए भी भारत के प्राचीन साहित्य में प्रत्येक व्यक्ति के जीवन के उन्होंने चार आश्रम बताए, ब्रह्मचर्य, उसके बाद गृहस्थ, फिर वानप्रस्थ और अंत में संन्यास आश्रम। व्यक्ति की आयु सौ वर्ष समझकर यह व्यवस्था की गई है कि व्यक्ति क्रमशः प्रत्येक आश्रम में 25 वर्ष की आयु व्यतीत करे। स्वामी जी स्वामी जी ने इस आश्रम सिद्धांत का समर्थन किया। उन्होंने कहा कि आज के समाज में जो घातक प्रतिस्पर्धा की स्थिति है, आश्रम सिद्धांत को अपनाने पर उस पर अंकुश लगना और सामाजिक जीवन में व्यवस्था स्थापित होना संभव है। वे नारी गरिमा के प्रबल समर्थक रहे हैं और नारी की गरिमा का प्रबल समर्थन करते हुए हिंदू समाज में प्रचलित इस विचार का खंडन किया कि नारी पुरुष के समान नहीं है, उसे प्रकृति ने ही शरीर, स्वभाव, योग्यता तथा शक्ति की दृष्टि से पुरुष से भिन्न बनाया है और यह भिन्नता उसे पुरुष की तुलना में हेय बनाती है। स्वामी जी का मन मातृशक्ति के प्रति आदर से परिपूर्ण था। वे स्त्री जाति की पूर्ण स्वतंत्रता के पक्के पक्षपाती थे, अतः उन्होंने स्त्रियों के सामाजिक जीवन पर लगे अनुचित प्रतिबंधों की निंदा की। स्त्रियों की दीनहीन दशा से ऊपर उठाने में दयानंद ने जीवन पर्यंत कोई शिथिलता नहीं आने दी। उन्होंने पर्दा प्रथा का विरोध किया और स्त्री शिक्षा पर बहुत अधिक बल दिया। उन्होंने अपने ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश में भी लिखा, जो तुम स्त्रियों के वेद पढ़ने का निषेध करते हो तो वह तुम्हारी मूर्खता, स्वार्थता और निर्बुद्धिता का प्रभाव है। इस प्रकार उन्होंने स्त्री पुरुष की मूलभूत समानता पर बल दिया। उन्होंने कहा कि स्त्री पुरुष दोनों को विवेक के अनुसार अपना जीवन साथी चुनने का अधिकार होना चाहिए। उन्नीसवीं सदी में स्त्रियों के लिए इस प्रकार के अधिकार की बात करना निश्चित रूप से क्रांतिकारी विचार था। स्त्री शिक्षा की गहरी आवश्यकता अनुभव करते हुए उन्होंने फिरोजपुर में कन्या महाविद्यालय और मेरठ में कन्या पाठशाला भी स्थापित करवाने का कार्य किया। तो अपने जीवन काल में बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य किया उन्होंने और स्वामी दयानंद ने वस्तुतः स्त्रियों के गौरव को बढ़ाया है। सामाजिक कुरीतियों का अंत करना अत्यंत आवश्यक है, ऐसे विचार स्वामी दयानंद रखते थे।
उन्होंने कहा कि सामाजिक कुरीतियों को दूर किए बिना राष्ट्रीय जागृति और राष्ट्रीय विकास संभव हो ही नहीं सकता। उन्होंने समाज में प्रचलित कुरीतियों को दूर करने पर बल दिया। स्वामी जी ने प्रतिपादित किया कि बाल विवाह नैतिक जीवन और शारीरिक विकास दोनों ही स्थितियों के लिए घातक है। उन्होंने स्पष्ट प्रतिपादित किया कि 16 वर्ष से कम आयु की कन्या और 25 वर्ष से कम आयु का पुरुष शादी के नितांत योग्य नहीं होते। उन्होंने बाल विवाह के विरुद्ध मानसिक वातावरण तैयार करने का कार्य किया। उन्होंने अनमेल विवाहों का भी विरोध किया और इस बात का प्रतिपादन किया कि सुखमय पारिवारिक जीवन तभी संभव है जबकि स्त्री पुरुषों को विवेक के अनुसार अपना जीवन साथी चुनने का अधिकार दिया जाए। इसी प्रकार उन्होंने दहेज प्रथा, बहु विवाह, विधवा विवाह निषेध, सती प्रथा, समुद्र यात्रा निषेध आदि सामाजिक कुरीतियों का भी विरोध किया। स्वामी दयानंद ने सामाजिक कुरीतियों के विरुद्ध केवल प्रवचन ही नहीं दिए, वरन वे संकल्प लेकर इन्हें समाप्त करने की दिशा में आगे भी बढ़े। इसी संदर्भ में हम शिक्षा के बारे में भी जब स्वामी दयानंद के विचार पढ़ते हैं तो निश्चित रूप से वो बहुत ही विकास की ओर ले जाने वाले हैं। अतः शिक्षा के क्षेत्र में उन्होंने जितनी व्यावहारिक रुचि ली, उतनी बहुत कम समाज सुधारकों ने ली है। उन्होंने मनु के इस कथन का समर्थन किया कि राज्य तथा समाज दोनों के द्वारा सब लोगों के लिए अनिवार्य कर दिया जाना चाहिए कि वे अपने बच्चों को पाँचवें तथा आठवें वर्ष के बाद विद्यालय भेजें। इस आयु के बाद बालक को विद्यालय में नहीं भेजना एक दंडनीय अपराध होना चाहिए। दयानंद ने शिक्षा को व्यापक अर्थ में लिया है। उनके लिए शिक्षा का अर्थ था शरीर का निर्माण, इंद्रियों की साधना और बौद्धिक शक्तियों का विकास। ब्रह्मचर्य पालन को उन्होंने अच्छी शिक्षा व्यवस्था की एक अनिवार्य शर्त माना। प्रारंभिक शिक्षा के विषय में उन्होंने माता पिता को बालक का प्रथम गुरु बताया और लिखा कि माता पिता के उपदेश से संतान को जितना लाभ हो सकता है, उतना और किसी से नहीं हो सकता। इस प्रसंग में माता की भूमिका को वे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते थे। उन्होंने सदैव इस बात पर जोर दिया कि शिक्षण कार्य चरित्रवान और विद्वान व्यक्तियों को ही सौंपा जाना चाहिए। दयानंद ने नारी शिक्षा पर उतना ही बल दिया जितना कि पुरुषों की शिक्षा पर, लेकिन वह सह शिक्षा के पक्ष में नहीं थे और उनका विचार था कि सह शिक्षा का लड़के लड़कियों के चरित्र पर अनुकूल अनुकूल प्रभाव नहीं पड़ता। उनका आग्रह था कि प्रत्येक समाज में लड़के और लड़कियाँ या लड़कियों के लिए अलग अलग शिक्षण संस्थाएँ होनी चाहिए। लड़के और लड़कियों के लिए शिक्षा पद्धति, शिक्षा के विषय और पाठ्यक्रम में भी भिन्नता होनी ज़रूरी है।
दयानंद ने ऐसी शिक्षा पद्धति अपनाने पर बल दिया जो पूर्ण रूप से राष्ट्रीय हो और जो ऐसे नागरिक उत्पन्न करे जिनमें समाज के प्रति कर्तव्य परायणता और उत्तरदायित्व की भावना विद्यमान हो। इस दृष्टि से उन्होंने गुरुकुलों की स्थापना की सिफारिश की, जहाँ तरुण ब्रह्मचारी गण आचार्यों की निगरानी में शिक्षा का अर्जन और व्यक्तित्व का विकास कर सके। उनका कहना था कि गुरुकुलों में सभी वर्गों और जातियों के बच्चों को समानता के आधार पर प्रवेश मिलना चाहिए और धनी तथा निर्धन के बीच कोई भी भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। दयानंद ने देश की एकता के प्रसंग में भी शिक्षा को महत्वपूर्ण माना और इस बात का प्रतिपादन किया कि देश को एकता के सूत्र में पिरोने के लिए पूरे देश में हिंदी प्रचलन आवश्यक है। उनकी शिक्षा योजना में हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी भाषा और पाश्चात्य शिक्षा के प्रचार प्रसार के लिए भी स्थान था। आर्य समाज ने गुरुकुलों के साथ साथ सारे देश में पाश्चात्य शिक्षा व्यवस्था पर आधारित स्कूल और कॉलेज भी स्थापित किए। ये शिक्षण संस्थाएँ ही स्वामी दयानंद के सच्चे स्मारक हैं। स्वामी दयानंद सरस्वती के यदि हम धार्मिक विचारों की बात करें तो उन्होंने किसी नए धर्म का प्रचलन अथवा प्रतिपादन नहीं किया, वरन उनकी मान्यता का शुद्ध आधार था वेदांत। उनके कुछ प्रमुख धार्मिक विचारों की यदि हम बात करें तो वो कुछ इस तरह से हैं, जैसे उनका एकेश्वरवाद में विश्वास था। स्वामी दयानंद हमेशा कहा करते थे कि ईश्वर एक है और इस तथ्य में ही वो विश्वास करते थे। दूसरों को भी इस तथ्य को ग्रहण करने की प्रेरणा देते थे। धार्मिक मत मतांतरों के आधार पर हिंदू समाज में प्रचलित विवादों का उन्होंने सदैव ही विरोध किया। उन्हें ईश्वर की सर्वव्यापकता और अनन्य सत्ता में विश्वास भी था। उन्होंने सदैव इस बात पर बल दिया कि ईश्वर और धर्म तो कर्म की प्रेरणा देते हैं और पुरुषार्थ से विमुख व्यक्ति कभी ईश्वर को प्राप्त नहीं कर सकता। दयानंद ईश्वर के प्रति अनंत श्रद्धा और भक्ति भी रखते थे। ईश्वर के प्रति उनका विश्वास इतना अधिक दृढ़ था कि वे ऐसे व्यक्ति, किसी भी व्यक्ति से संपर्क नहीं रखते थे जो ईश्वर से विमुख हो। वो एकेश्वरवादी रहे हैं। इसी तरह से उन्होंने मूर्ति पूजा का भी विरोध किया। बाल्यकाल में शिव मूर्ति पर चूहों की उछल कूद को देखकर उनके देखकर उनके मन में मूर्तियों के प्रति विरक्ति भाव पैदा हो गए थे और मूर्ति पूजा का विरोध उनके धार्मिक चिंतन और विश्वास का एक अनिवार्य अंग बन गया। उन्होंने इस बात पर बल दिया कि मूर्ति पूजा न तो वेद सम्मत है और न ही कोई धार्मिक कार्य। मूर्ति में ईश्वर के अस्तित्व को मानना तो मात्र एक अंधविश्वास है। उन्होंने मूर्ति पूजा के समर्थकों को शास्त्रास्त्र में पराजित किया और बहुत से मूर्ति पूजक विद्वान तो मूर्तियों को गंगा में प्रवाहित करके दयानंद के शिष्य भी बन गए।
इसी तरह इस्लाम और ईसाई धर्म के प्रति दृष्टिकोण था उनका, जो उन्होंने ये कहा कि हिंदू धर्म तथा वैदिक संस्कृति की निंदा करने और मखौल उड़ाने में जुटे हुए थे इस्लाम और ईसाई मत के प्रचारक। परिणामतः सामान्य भारतीय के मन में आत्महीनता ने घर कर लिया था और जनता का एक वर्ग ईसाई मत की ओर आकर्षित भी हो रहा था। इन सब परिस्थितियों में स्वामी जी ने हिंदू धर्म की रक्षा का बीड़ा उठाया और रक्षात्मक उद्देश्य से दुगुनी शक्ति के साथ इस्लाम और ईसाई मतों पर आक्रमण प्रारंभ कर दिए। उन्होंने अपने ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश के तेरहवें समुल्लास में ईसाई मत की और चौदहवें समुल्लास में इस्लाम मत की समीक्षा की। स्वामी जी ने जब वैदिक धर्म को श्रेष्ठता या श्रेष्ठ बताया, श्रेष्ठता उनकी सिद्ध भी की और इसके लिए ईसाई मत और इस्लाम का उन्हीं की मान्यताओं के आधार पर खंडन भी प्रारंभ किया, तब मौलवियों और पादरियों ने उनका, उनसे उनका संघर्ष भी आरंभ हो गया। लेकिन इस्लाम और ईसाई मत के प्रति उनके विचार न तो संकुचित दृष्टिकोण से प्रेरित थे और न ही द्वेष भाव से। आक्रमण की स्थिति में प्रत्याक्रमण ही बचाव का सही मार्ग हो सकता है। अतः तत्कालीन परिस्थितियों में हिंदू धर्म की रक्षा के लिए इस्लाम और ईसाई मत पर आक्रमण आवश्यक हो गया था। इसके अतिरिक्त स्वामी जी तो धार्मिक सत्य की खोज में संलग्न थे और वैदिक धर्म में दृढ़ आस्था रखने वाले इस संन्यासी ने प्राणी मात्र के कल्याण हेतु उन्हें वैदिक मत की ओर अनुप्रेरित किया। स्वामी जी ने तो धार्मिक संकीर्णताओं से ऊपर उठकर वैदिक धर्म की व्याख्या प्रस्तुत की और अन्य धर्मों के अनुयायियों को भी उन्होंने उनके धार्मिक मत की जो कमजोरियां थी उसके बारे में उन्होंने बताया। दयानंद सरस्वती का शुद्धि आंदोलन तो हम सबने सुन रखा है। क्या था ये शुद्धि आंदोलन? यह एक केवल सुधार की वाणी नहीं थी, जागृत हिंदुत्व का समरनाद था। यदि सामान्य भाषा में हम कहें तो धार्मिक क्षेत्र में दयानंद और आर्य समाज के एक और कार्य ने विवाद की स्थिति को जन्म दिया था। स्वामी दयानंद ने घोषणा कर दी कि जिन हिंदुओं ने हिंदू धर्म का त्याग कर अन्य धर्मों को ग्रहण कर लिया है, यदि वे पुनः हिंदू धर्म स्वीकार करना चाहें तो ऐसा कर सकते हैं और अहिंदू भी यदि चाहें तो हिंदू धर्म में प्रवेश पा सकते हैं। साहित्यकार दिनकर स्वामी जी के इसी विचार को उन्होंने ये कहा कि जागृत हिंदुत्व के लिए एक प्रमुख विचार था उनका। स्वामी दयानंद ने इस्लाम और ईसाई मत का भी जो खंडन किया और उनके द्वारा जो शुद्धि आंदोलन चलाया गया, उसके कारण मुल्ला, मौलवी और पादरी वर्ग के साथ विवाद की स्थिति बनी। लेकिन इस प्रकार की किसी स्थिति का दायित्व स्वामी दयानंद या उनके चिंतन पर नहीं पड़ा। दयानंद का विरोध इस्लामिक समाज से नहीं था, उनका विरोध विभिन्न धर्मशास्त्रों की उन शिक्षाओं से था जिन्हें वे बुद्धि विरोधी समझते थे। मुस्लिम समाज या ईसाई समाज के राजनीतिक या आर्थिक हितों के विरोधी वो कभी नहीं थे। और इसी तरह स्वामी दयानंद को अन्य धर्मावलंबियों के प्रमुख व्यक्तियों से बहुत सम्मान भी प्राप्त हुआ था।
सर सैयद अहमद खां और चर्च के पादरी स्कॉट उनके प्रशंसक और भक्त भी थे। मूल रूप से वे स्वामी की न्यायप्रियता, मानवतावादी दृष्टिकोण और निर्भयता से प्रभावित थे। चर्च में भाषण देने के लिए पादरी स्कॉट का निमंत्रण भी उनके अपार स्नेह का परिचायक है। लाहौर के डॉक्टर रहीम खां और अन्य कुछ मुस्लिम नेताओं का भी उनके प्रति सद्भावनापूर्ण व्यवहार रहा। तो स्वामी जी धार्मिक क्षेत्र में भी संपूर्ण अंशों में समानता के सिद्धांत को अपना के, अपनाने के समर्थक रहे हैं और उन्होंने स्पष्ट घोषणा की कि स्त्री और शूद्र को वेद के पठन पाठन का उतना ही अधिकार है जितना पुरोहित वर्ग के किसी व्यक्ति को हो सकता है। दयानंद ने स्त्री और पुरुष दोनों के लिए एक निश्चित आयु तक ब्रह्मचर्य के पालन को बहुत अधिक महत्व दिया। गोरक्षा और गोवध निषेध आदि के बारे में भी उन्होंने अपने महत्वपूर्ण विचार व्यक्त किए। उन्होंने पुरोहितवाद, वितंडावाद और पाखंडवाद के विरुद्ध भी जीवन पर्यंत संघर्ष किया। इस तरह से चाहे उनके सामाजिक चिंतन को लें या शिक्षा के बारे में विचार या धार्मिक विचार, सारे के सारे बहुत ही समाज सुधार के रूप में हमें उनका चिंतन या उनके विचार जान पड़ते हैं। धन्यवाद।